Hello students, welcome to the selection campus. आज का जो एडिटोरियल है बच्चों काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आप सभी के लिए। देखिए अभी जो स्पेस लेवल पे टेस्ट किए जा रहे हैं उस पर क्वेश्चन पक्का आता है कि सबसे पहले पूछेगा डार्ट की फुल फॉर्म बताइए, डी ए आर टी, ठीक है। क्या है ये सारी प्रोसेस ये बताऊंगा मैं अभी। डार्ट की फुल फॉर्म पूछ सकता है। तो ये देखो डबल asteroid रीडायरेक्शन टेस्ट, ठीक है, डबल asteroid रीडायरेक्शन टेस्ट क्या कर रहे हैं। देखो आज से 6.5 करोड़ साल पहले एक asteroid गिरा था जिसमें 75% पौधे और एनिमल मर गए थे, डायनासोर भी ऐसे ही ख़त्म हुए थे। तो एक नासा ने बहुत अच्छा आविष्कार किया है कि देखो क्या कर रहे हैं, एक स्पेस क्राफ्ट ले रहे हैं जिसमें बैठ के जाते हैं एक स्पेस क्राफ्ट, और इन asteroid से टकरा रहे हैं, जिससे इस asteroid की पोजीशन थोड़ी सी चेंज हो रही है, मोमेंटम थोड़ा सा चेंज हो रहा है, जिससे ये अब धरती के आने में, इसका इम्पैक्ट आने में थोड़े टाइम और लग जाएगा। तो ये इनकी डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं, मतलब रीडायरेक्ट कर सकते हैं। जैसे कोई धरती से आ रहा है, धरती से आ रहा है, उनको इन्होंने ऐसे कुछ स्मैश कर दिया, हिट कर दिया किसी चीज़ के साथ, तो इससे क्या हुआ, डायरेक्शन ही चेंज होगी उस asteroid की, और इससे हम अपनी धरती को बचा सकते हैं। तो इसी के ऊपर ये एडिटोरियल है, ठीक है। जैसे आप ये ये देख सकते हो इमेजेस क्या है, देखो इस इमेज में ये आपने ये asteroid है, ये ऐसे स्पेस क्राफ्ट आया आया इसको टकरा दिया ऐसे मूविंग, तो इसकी थोड़ी सी पोजीशन बदल गई। ये इन्होंने टेस्ट करके दिखाया है, और ये धरती पे नहीं पहुंचेगा अगर डायरेक्शन चेंज हो जाएगी तो इससे क्या होगा, अर्थ सेव किया जा सकता है, अर्थ को। चलिए जो भी वर्ड इंपॉर्टेंट आएंगे नोट करते चलेगा। करें स्टार्ट। Smash hit. स्मैश का मतलब क्या होता है, कोई भी चीज़ हम दरवाज़ा मारते हैं स्मैश तो एक आवाज़ सी आती है, वही हिट की बात कर रहे हैं। किसके ऊपर एडिटोरियल है, नासा के डबल asteroid रीडायरेक्शन टेस्ट, ठीक है। डार्ट की फुल फॉर्म पक्का पूछ सकते हैं। देखिए डबल asteroid क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि दो asteroid के साथ इन्होंने कुछ ऐसा टेस्ट किया है। देखो नासा डार्ट, ये जो नासा का डार्ट मिशन है, गिव्स, ये इसके लिए आ गया, गिव्स होप, क्या देता है ये, hope that science can ward off extra terrestrial threats. Ward off का मीनिंग नोट कर सकते हो। वार्ड ऑफ का मतलब होता है प्रिवेंट समवन फ्रॉम डेंजर और डिफिकल्टी, आप बच सकते हो, वार्ड ऑफ प्रिवेंट, ठीक है। कीप ऑफ, दूर रखना किसी चीज़ को। तो कह रही है नासा का जो डार्ट है का ये जो एक्सपेरिमेंट है ये हमें होप देता है कि साइंस बचा सकती है हमें एक एक्स्ट्रा टेरिस्ट्रियल थ्रेट से। एक्स्ट्रा टेरिस्ट्रियल का मतलब क्या होता है, टेरिस्ट्रियल की बात करूँ तो रिलेटेड टू अर्थ, और एक्स्ट्रा की बात कर दी तो अर्थ से बाहर के जो प्लेनेट है, इंटर प्लेनेटरी थ्रेट्स है जो बाहर से आ रहे हैं, ठीक है, उनसे बचा सकता है। ये जो होप देता है हमें एक। तो अभी और भी करने पड़ेंगे टेस्ट, अभी एक होप मिली है। देखो पढ़ते हैं आगे। For the very first time, पहली बार नासा के जो साइंटिस्ट हैं have succeeded in slightly altering the altering the trajectory of an asteroid by using a spacecraft to slam into it. पहली बार ऐसा क्या हुआ है, नासा के जो साइंटिस्ट हैं वो सक्सेस पा गए हैं, हैव सक्सीडेड किसमें, स्लाइटली अल्टरिंग। अल्टर का मतलब होता है चेंज कर देना किसी भी चीज़ को, अल्टर जैसे टेलर भी आता है अल्टर कर देता है आपकी बैंड, चेंज कर देता है पहले से। ट्रेजेक्ट्री का मतलब पाथ, एक asteroid का पाथ चेंज कर सकते हैं क्या यूज़ करके, एक स्पेस क्राफ्ट यूज़ करके और इसको इससे स्लैम करके ऐसे टकरा कर, ताकि उसका डायरेक्शन ही चेंज हो जाए। किसी भी चीज़ को टकराओगे मोशन में तो उसकी डायरेक्शन तो बदलेगी ना, आप ऐसे आ रहे हो कोई ऐसे आ रहा है एकदम से भिड़ जाए तो चेंज हो जाएगा, ठीक है। कह रहे हैं सितंबर 27 को किया गया था ये चार बज के चौवालीस ए एम अगर इंडियन स्टैंडर्ड टाइम की बात करें। ए स्मॉल स्पेस क्राफ्ट <clears throat> देखिए, a small spacecraft DART was aimed at, aim के साथ एट लगती है हमेशा प्रीपोजिशन, ठीक है। 160 मीटर वाइड asteroid, 160 मीटर वाइड का asteroid जिसका नाम क्या है Dimorphos, which was orbiting a larger asteroid Didymos, और both of which were circling the sun 11.2 million kilometre from the earth. पढ़ लो अभी से अच्छे से क्या हुआ है 27 सितंबर को, क्या हुआ है साढ़े चार बजे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के अकॉर्डिंग एक स्मॉल स्पेस क्राफ्ट जिसका नाम क्या किया दिया गया इन्होंने DART, double asteroid redirection test, ठीक है, वाज एम्ड एट, किस एम में गया वो, 160 मीटर वाइड इतना चौड़ा asteroid था जिसका नाम है Dimorphos, which was orbiting a larger, ये तो अभी छोटा था, ठीक है, इस विच वाज ऑर्बिटिंग जो चक्कर काट रहा था लार्जर asteroid डिडिमोस के, ठीक है, और दोनों चक्कर काट रहे थे सन के, जो कि 11.2 million kilometre from the earth, ठीक है, इतना दूर। Since neither body would have come closer than about 6.4 million kilometre of the earth in their lifetime. कह रहे हैं जो दोनों asteroid है ना ये आज तक तो भाई आए नहीं है पास, कितनी पास, 6.4 kilometre of the earth in their lifetime, मतलब 6.4 मिलियन किलोमीटर इससे पास नहीं आ पाए हैं, दूर दूर ही रहे हैं, इससे अब तक नहीं हुआ है ऐसा पास्ट में। They didn't pose any threat, ठीक है, इसी, इसलिए इन्होंने क्या नहीं किया, थ्रेट नहीं दिया। सिंस का मतलब बिकॉज है, इसलिए कोई पोज का मतलब क्रिएट, कोई थ्रेट, कोई खतरा क्रिएट नहीं किया है। However DART was a test mission, तो कह रहे हैं हालाँकि DART was a test mission to see, ये देखने के लिए, if this technique known as kinetic impactor would give the necessary nudge to an asteroid and alter its course by a desired amount. तो कह रहे हैं हालाँकि ये जो डार्ट है ये एक टेस्ट मिशन है, ये देखने के लिए क्या ये टेक्निक जिसे कहा गया है काइनेटिक इम्पैक्टर, काइनेटिक इम्पैक्टर का मतलब, काइनेटिक का मतलब मोशन से रिलेटेड, कोई भी चीज़ मोशन में कोई भी काम करवाया जा रहा है वो एनर्जी है उसके अंदर, वो काइनेटिक एनर्जी होती है। कोई भी चीज़ अगर मोशन में है तो इम्पैक्ट कर रहा है ये, ठीक है। तो ये जो मिशन है जिस टेक्निक को काइनेटिक इम्पैक्टर कहा जा रहा है, क्या ये नेसेसरी नज देगा? नज, नज का मतलब क्या है यहाँ पे, नज का मीनिंग है यहाँ पे जैसे ऐसे मूवमेंट, किसी को आपने धक्का मारा, एल्बो दिया और उसकी डायरेक्शन बदल गई, तो क्या ये एक नेसेसरी नज देगा एक asteroid को और अल्टर कर देगा, उसका रास्ता चेंज कर देगा बाय डिजायर्ड अमाउंट, जितनी अमाउंट चाहिए हमें डिजायर्ड।
After studying the two bodies for nearly ten days, NASA announced that course of the smaller asteroid has indeed been altered a little. क्या कह रहे हैं, पढ़ने के बाद दोनों बॉडीज को दस दिन तक, ये दोनों जो asteroid थे, नासा ने अनाउंस किया कि जो कोर्स है ना स्मॉलर asteroid का, जो बाहर चक्कर काट रहा है बड़े वाले के, ठीक है, हैज़ इंडीड किया जा चुका है, थोड़ा बहुत चेंज कर दिया है हमने। दस दिन तक इनको पढ़ा तो इन्होंने कह दिया, फिर क्या कहते हैं, दोनों बॉडीज़ को टकराने के बाद इन्होंने देखा ना कुछ हुआ है चेंजेस, तो इन्होंने बता दिया थोड़ा बहुत हमने चेंज कर दिया है। Initially the orbit of Dimorphos around Didymos, ये जो ऑर्बिट है इसकी अराउंड, जो इसके चक्कर काट रही है, बड़े वाला है, ये छोटा था, ठीक है, टुक 11 आवर्स एंड 55 मिनट्स, इतने घंटे लेता था इसके चक्कर काटने में पूरा। इंपैक्ट के बाद क्या हुआ, 32 minute alteration in its orbital period had taken place, 32 minute का गैप आ गया, अल्ट्रेशन आ गया, चेंज आ गया। It is now 11 hours and 23 minutes only. अब ये 11 घंटे 23 मिनट में चक्कर काटे, इसने ये बता रहा है क्योंकि हमने उसके साथ स्पेसक्राफ्ट बिठा दिया, ऐसे स्मैश कर दिया, हो गया hit. The reason for this test is to learn how to use the kinetic impact technique to nudge. तो कह देखो अब ढंग से पढ़ना इसे, कह रहे हैं जो रीज़न है ना इस टेस्ट का, इज टू, क्या रीज़न है, लर्न सीखना, how to use the kinetic impact technique to nudge earth bound asteroid. तो कह रहे हैं इस टेक्निक का यूज़ करके कैसे हम डायरेक्शन नज एल्बो दे सकते हैं, डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं अर्थ से related asteroid, earth bound, earth bound का मतलब रिस्ट्रिक्टेड, बाउंडेशन, जो अर्थ से रिस्ट्रिक्टेड asteroid है, आउट ऑफ द वे, उसको उसका रास्ता बदल सकते हैं ईयर्स बिफोर इम्पैक्ट, कई साल मतलब इम्पैक्ट से कई साल पहले ही, ठीक है, उसका रास्ता बदल सकते हैं ईयर्स बिफोर इम्पैक्ट, मतलब इससे पहले ये इम्पैक्ट करेगा, हमें प्रभाव डालेगा, उससे कई साल पहले ही हम उसका रास्ता बदल देंगे और कई साल लग जाएंगे इम्पैक्ट डालने में, ठीक है, उसको, ये है इसका simple. This is not, but क्या कह रहे हैं, this is not a last minute effort, ये नहीं है कि ये बस अब लास्ट ही एफर्ट है, आखिरी एफर्ट ही किया गया है जो लास्ट मिनट बच रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। ये कह रहे हैं अभी और भी होंगे इस पर अच्छे से, यानी कि वो एफर्ट हो गया। ए वर्ड ऑफ क्वेश्चन, एक केयरफुल वर्ड जो बोले गए हैं ये, all asteroids are not similar, सारे asteroid सिमिलर नहीं है, so more test have to be done to perfect this technique, इसलिए हमें और भी टेस्ट करने पड़ेंगे। इसे लास्ट मिनट एफर्ट मत समझो, लास्ट पॉसिबल एफर्ट नहीं है ये। The US is not alone in attempting this, attempting this क्या कह रहे हैं, यूएस अकेला नहीं है इसे अटेम्प्ट करने में। China has a plan to deflect a 40 metre wide, China के पास प्लान है, डिफ्लेक्ट का मतलब डायरेक्शन चेंज कर देना किसी की, एक 40 मीटर वाइड चौड़ा है जो उसकी डायरेक्शन बदल सकता है। Earth crossing asteroid named plan है इसके पास, इसको करने का, डिफ्लेक्ट इसकी पोजीशन चेंज करने का, डायरेक्शन चेंज करने का। अर्थ क्रॉसिंग asteroid है जिसका नेम ये है 2020 P N one by two thousand twenty six तक ये चाहता है कि इसे मैं डायरेक्शन चेंज कर दूंगा।
There is need to develop this technique because an impact with even a smaller asteroid can have serious consequences. कह रहे हैं ज़रूरत है इस टेक्निक को डेवलप करने की, क्योंकि एक छोटा सा इंपैक्ट भी ना छोटे से asteroid का भी सीरियस रिजल्ट दे सकता है, कॉन्सिक्वेंसेस दे सकता है फ्यूचर में। कॉन्सिक्वेंसेस का मतलब रिजल्ट, ठीक है। एक तुम्हें asteroid की बात बताता हूँ क्या हुआ था, क्या नाम है देखो, Chicxulub crater is a reminder of the impact of 10 kilometre wide large asteroid that fell on the earth 66 million years ago and wiped out nearly 75% of plant and animal life. कह रहे हैं ये जो चिकुलब क्रेटर, ये एक नाम है asteroid का, ये रिमाइंडर है, याद दिलाता है हमें इम्पैक्ट का, जो 10 किलोमीटर चौड़ा था, ये तो 40 मीटर के हैं, कोई 100 मीटर का है, जो अर्थ पे गिरा था 66 मिलियन ईयर्स अगो, मतलब 6.6 करोड़ साल पहले, और इसने वाइप्ड आउट फिनिश कर दिया था क्या 75% प्लांट और एनिमल की ज़िंदगी को। डायनासोर वगैरह भी खत्म हो गए होंगे ऐसे। An impact with an asteroid even about 100 metre wide can destroy इस city the size of Chennai. कह रहे हैं एक इम्पैक्ट ना एक ऐसे asteroid का जो सिर्फ 100 मीटर चौड़ा है, वाइड है, वो डिस्ट्रॉय कर सकता है चेन्नई साइज की सिटी को भी, देख लो। The other question is whether this technique can be used to deflect asteroid bearing rich bound. क्या कह रहे हैं, एक और देख लो इनके काम, वैसे कर तो ये छेड़ ही रहे हैं, कहीं ये कुछ मारने टकराने की जगह जल्दी भी हो जाएगा कुछ। The other question is whether this technique can be used to deflect asteroid bearing rich bounties of minerals and moving them to closer location from where these can be harvested. देखो इनके एक और काम कह रहे हैं, क्या एक क्वेश्चन ये भी उठता है, क्या ये टेक्निक यूज़ की जा सकती है डिफ्लेक्ट करने में उन asteroid को। बियरिंग, बियरिंग का मतलब होता है कैरी भी होता है, सहना भी होता है, बियरिंग का मतलब वैसे अगर नाउन की तरह यूज हो तो रेलेवेंस भी होता है बियरिंग, ये जो मैटर की बात कर रहे हैं, बियरिंग डिस्कस कर रहे हैं, रेलेवेंस, पोज, तो यहाँ बियरिंग का मतलब होता है कैरी। तो कह रहे हैं इस टेक्निक के बारे में डिस्कस किया जा रहा है, क्या ये टेक्निक यूज़ की जाती है asteroid की डायरेक्शन चेंज करने में, जो अपने साथ क्या कैरी कर रहे हैं, रिच बाउंटीज, अवार्ड, मिनरल्स हैं जिनके अंदर, उन asteroid के अंदर, और उनको एक ऐसी लोकेशन में मूव कर दो जहाँ से ये हम मिनरल्स वगैरह हार्वेस्ट कर लें, निकाल लें, जैसे क्रॉप्स को हार्वेस्ट करते हैं, ले लें। कह रहे हैं भाई एक asteroid लाओ और उसकी ऐसी डायरेक्शन बदल दो और वो किसी जगह पर गिरे जहाँ हम फटाफट पहुँच जाएँ और उसके से सामान सारा तोड़ के ले आएँ। ये देखो इनकी स्कीम, ठीक है। क्या ये टेक्निक इसमें भी काम आ सकती है भाई? कई asteroid ऐसे होते हैं जिनके अंदर मिनरल्स हो, बढ़िया बढ़िया सामान हो, फटाफट उसको टक्कर मारो, कहीं ऐसी जगह पे वो गिरे और वहाँ से उठा लाओ, ये कह रहे हैं। No country has made this an explicit aim till now. कैसे किसी भी कंट्री ने इस एक्सप्लिसिट एम नहीं किया है, क्लियर एम, एक्सप्लिसिट मतलब एक्सप्लेनेबल हो, जो क्लियर हो, बिल्कुल ऐसा कोई एम अभी तक तो नहीं किया है।
This first move by this first move by NASA to alter the course of a celestial body is a perfect theme for fiction and film. कह रहे हैं ये जो पहला मूव है ना नासा का, चेंज ही कर दिया जो कोर्स सेलेस्टियल बॉडी का, सेलेस्टियल मतलब जो स्काई से रिलेटेड बॉडी है, ये परफेक्ट थीम है फिक्शन और फिल्म के लिए। फिल्म बना लो इस पर, एक थीम मिल गई है तुम्हें, ठीक है। फिक्शन भी कह सकते हैं, नॉन फिक्शन, फिक्शन, फिक्शन का मतलब होता है जो रियलिटी पे बेस्ड ना, नॉन फिक्शन मतलब देखो फिक्शन इमेजिनरी पे बेस, नॉन फिक्शन रियलिटी पे बेस। तो कह रहे हैं ऐसी फिक्शन और फिल्म्स बना लो, इकट्ठा यूज़ करते हैं इन वर्ड्स को, ऐसी अच्छी थीम है। Most recently the film don't look up, ऊपर मत देखो, एक फिल्म बनी थी dealt with this theme directly, जिसने इस थीम के साथ डायरेक्टली काम किया था। However there are many more threats to life on earth, इनको छोड़ो और भी बहुत खतरे हैं धरती पे। Climate change being the most imminent and definite, कह रहे हैं क्लाइमेट चेंज जो सबसे पास लगा हुआ है, इमिनेंट का मतलब अप्रोचिंग है, नियर है, अप्रोच इमिनेंट बिल्कुल आने ही वाला है, डेफिनेट फिक्स है, ये तो होना ही है, इस पे ध्यान दे लो। It is to be hoped that this demonstration of power of engineering and science can be extrapolated to kickstart a move to avoid the drastic impact of such disasters too. कह रहे हैं होप किया जा रहा है ये जो दिखाना, डेमोन्स्ट्रेशन में दिखाना, पावर किसकी, इंजीनियरिंग की और साइंस की, इसको एक्स्ट्रापोलेटेड किया जा सकता है। किक स्टार्ट का मतलब कोई चीज़ जल्दी स्टार्ट करना, क्विकली, ठीक है। एक्स्ट्रापोलेटेड, क्या इस साइंस और टेक्निक को एक्स्ट्रापोलेटेड किया जा सकता है? एक्स्ट्रापोलेटेड का मतलब था आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है, उसका यूज़ करके आप भविष्य में कुछ कर दो, ठीक है। इन्फर, इन्फर का मतलब ये होता है कोई इन्फॉर्मेशन है उसे आइडिया लगा लो, गैस कर लो कि फ्यूचर में ऐसा ऐसा होएगा। क्या ये जो पावर है इंजीनियरिंग साइंस की, इसका यूज़ करके हम किक स्टार्ट कर सकते हैं मूव को, जल्दी वो मूव ले सकते हैं ताकि ड्रास्टिक इम्पोर्ट है, इम्पैक्ट है जो इस डिजास्टर के वो अवॉइड किए जा सकें। ड्रास्टिक का मतलब क्या होता है, बहुत खतरनाक इम्पैक्ट ऐसे डिजास्टर के जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, रोज़ भूकंप आ रहे हैं, सुनामी आ रही है, इनको चेंज किया जा सकता है, ये कह रहे हैं, ठीक है। ये था आज का एडिटोरियल बच्चों। आप हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं जिसमें आपको कंप्लीट english grammar का कोर्स मिल रहा है जो आपके अपकमिंग एग्जाम्स में काम आएगा, सिर्फ फोर डबल नाइन में, ट्रिपल नाइन में नहीं, फोर डबल नाइन में। ऐप डाउनलोड कर दीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों में। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा बच्चों, लाइक शेयर नहीं करते हैं आप, कर दिया करो कमेंट, इससे बच्चों तक औरों तक पहुंचती है। लाइक कमेंट जुड़े रहने से चैनल को आपको इसको हार्ट मिलेगा अगर आप लाइक कमेंट करते हैं तो, ठीक है। और कोई डाउट हो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं आप हमारा, ठीक है बच्चों, थैंक यू।